Hello friends, aipmt neet 2011 newtonlawsofmotion and friction के इस क्वेश्चन को जो आप देख रहे हैं ट्विस्टेड सेक्शन का, हमने इसको चेंज करके क्या बनाया था कि ये 30 डिग्री पर नॉर्मल से टकराता है दीवार से, और हमसे पूछा था कि अब इम्पल्स एक्सपीरियंस्ड बाय बॉडी कितना होगा। तो देखिए यहाँ करना क्या है कि अगर आपकी बॉल बॉडी जो है वो वॉल के साथ नॉर्मल से 30 डिग्री पर टकरा रही है तो हम क्या करेंगे, इसके वेलोसिटी के कंपोनेंट करेंगे। ये 30 है तो ये एंगल भी कितना होगा, 30। इसकी वेलोसिटी का कंपोनेंट जो परपेंडिकुलर टू वॉल होगा वो होगा v cos 30। और इसी तरीके से यहाँ भी हम इसकी वेलोसिटी के कंपोनेंट करेंगे तो हम क्या देखते हैं कि वेलोसिटी के दो कंपोनेंट हैं, एक v cos 30 एक v sin 30। जब ये वापस लौटेगा तब क्या होगा, आपका जो v cos 30 है उसका डायरेक्शन तो चेंज हो जाएगा, वो बिल्कुल रिवर्स हो जाएगा, लेकिन v sin 30 के अंदर कोई चेंज नहीं होगा। इसका मतलब इम्पल्स निकालने के लिए आपको जो चेंज इन मोमेंटम निकालना है, जैसा कि मैंने मेन सोल्यूशन में बताया था कि इम्पल्स निकालना है यानी इम्पल्स वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालना है, यानी कि चेंज इन मोमेंटम का मैग्नीट्यूड निकालना है, यानी हमें m v final minus v initial का मैग्नीट्यूड निकालना है। यहाँ पर जो चेंज हमें देखने को मिलेगा वो केवल किस में मिलेगा, v cos 30 component में। यहाँ पे क्या होगा कि फाइनल वेलोसिटी अगर हम लिखते हैं माइनस v cos 30, तो इनिशियल हम क्या लिखेंगे, प्लस v cos 30। हमारा इनिशियल डायरेक्शन हमने पॉजिटिव की तरफ लिया है और फाइनल डायरेक्शन नेगेटिव की तरफ, क्योंकि जनरली हम along the right positive x axis, along the left negative x axis मानते हैं। ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और मॉड लगा हुआ है तो मॉड के बाहर नेगेटिव साइन आता नहीं है, तो आपको क्या मिलेगा बाहर, टू एम वी कॉस थर्टी, ये हो जाएगा आपका two M V into root three by two, यानी कि आपका इम्पल्स का answer M we root three आता अगर आपका ये एंगल नॉर्मल के साथ कितना बनाता, 30 डिग्री। तो ये हमारे ट्विस्टेड सेक्शन का सोल्यूशन है। इसके अलावा आप मेरे बाकी क्वेश्चंस के सोल्यूशन का टेक्स्ट फॉर्मेट देखना चाहते हैं, मतलब आप उनको रिटर्न फॉर्म में देखना चाहते हैं, तो आप मेरे ब्लॉग पे देख सकते हैं, questionnahibanta.blogspot.com। अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो ईमेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं, facebook page और Instagram पे भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं।